नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे श्रीलंका वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। ऑलरेडी तीन ओडीआई मैच खेले जा चुके हैं, जिनमें से भाई दो मैचेस में काफ़ी बढ़िया हमारी विनिंग्स रही थी। जो टीम आपको वीडियो में दी थी वो भी काफ़ी अच्छी रही थी और साथ ही साथ जो आपको टेलीग्राम पे टीम मिली थी उसने भी आग लगाई थी। अगर हम लास्ट मैच की बात करें, किसने विनिंग्स कराई थी भाई, मडाबी टीम में थी, साथ ही साथ वाइस कैप्टन हमारी डिवाइन थी और कैप्टन हमारी अमेलिया थी। तो लास्ट ओडीआई मैच की मैं बात कर रहा हूँ जो तीन दिन पहले था। ये वाला मैच जो टी ट्वेंटी मैच है वो आठ जुलाई को खेला जाएगा और वो वाला मैच पाँच जुलाई को था। काफ़ी बढ़िया उस मैच में विनिंग्स हुई है। आज के मैच में भी पूरी कोशिश करेंगे कि बहुत ही बेहतरीन टीम आपको वीडियो के अंदर मिले और साथ ही साथ हर एक प्लेयर के बारे में मैं आपको बताऊंगा। कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो ओडीआई में नहीं खेले और टी ट्वेंटी में भी लोग इन्हें इग्नोर कर रहे हैं। ऐसे भी कुछ मैं आपको प्लेयर्स बताऊंगा, डिफरेंट प्लेयर्स बताऊंगा जो आपको आज के मैच में कमाल करके देने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर वीडियो पसंद आए तो आप लास्ट तक रुकना और अगर पसंद आए तो ही आप लाइक करना। बाकी दोस्तों जीएल के कॉम्बिनेशंस भी हम देखेंगे, किस टीम की फर्स्ट बैट आ रही है तो ट्वेंटी टीम्स हमें किस हिसाब से क्रिएट करनी है। इस मैच में एक बार फिर से जीएल के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो भाई वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। बाकी टीएनपीएल भी हम कवर कर रहे हैं, टीएनपीएल में भी काफ़ी अच्छी विनिंग्स हो रही है और साथ ही साथ अगर हम बात करें वुमेन मैचेस भी मैं कवर कर रहा हूँ और जो भी इंटरनेशनल मैचेस होते हैं उनके वीडियोस भी आपको चैनल पर प्रोवाइड होते हैं। चलिए सीधा आगे बढ़ जाते हैं और मैच के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। उसके पहले मैं आपको बता देता हूं कि यार टेलीग्राम चैनल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि फाइनल जो भी अपडेट होता है टॉस के बाद, जैसे आप देखते हैं कि टॉस के बाद हमें पता चलता है कि कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर मिस कर रहा है, कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर मैच के अंदर नहीं खेल रहा है या कोई बड़ा प्लेयर मैच में वापसी करता हुआ नजर आ, आता है, तो फिर उसके बाद जो टीम होती है और जो भी कोई अपडेट होता है आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है। तो I hope आप टेलीग्राम का पार्ट होंगे और नहीं है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन कैसे करना है, कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, फर्स्ट कमेंट पे टैप करोगे तो आपको CricBrain Telegram नाम से लिंक मिलेगी, पेड लिंक है, आसानी से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन कर लो, फ्री चैनल है, कोई भी पैसा आपको देना नहीं है। फाइनल टीम आप देख सकते हैं किस हिसाब की हमारी टीम रहेगी। बाकी यार अगर आपको डिफरेंट टीम लगानी है, अपनी टीम लगानी है तो बिल्कुल आप वीडियो को लास्ट तक देख के अपनी टीम भी क्रिएट कर सकते हैं। चलिए बाकी जो भी मेरा नया दोस्त है सब्सक्राइब कर सकते हो, लगातार काफ़ी बढ़िया विनिंग्स हो रही है। टीएनपीएल अगर आप देखेंगे तो यार टीएनपीएल में लगातार, मतलब टीएनपीएल में तो ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट मैचेस में काफ़ी अच्छी विनिंग्स हुई है। बाकी वीडियोस भी आपको नॉलेजेबल वीडियोस भी मिलेंगे, साथ ही साथ वुमेन मैचेस की टीम और वुमेन मैचेस के वीडियोस भी मिलेंगे, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। लास्ट तक रुकना, वीडियो पसंद आए तो आप लाइक भी कर सकते हैं। सीधा हम दोस्तों आ जाते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में और आपको पता होगा भाई पिच चेंज हुई है। ओडीआई मैचेस गले में खेले गए थे और ये वाला जो मैच है टी ट्वेंटी मैच है, ये पिच चेंज हुई है और आप देख सकते हैं कोलंबो में मैच है, पी सारा ओवल कोलंबो में ये मैच खेले जाने वाले हैं। पिच रिपोर्ट कैसे रिएक्ट करेगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। लास्ट थ्री मैचेस अगर आप देखें दो सौ चार बने हुए हैं, एक सौ आठ बने और चौरानवे बने हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि एक मैच में तो बड़ा स्कोर हुआ है, नो डाउट ये वाला मैच मुझे याद नहीं है कि किस टीम का मैच था, लेकिन ये जरूर ऑस्ट्रेलिया या किसी स्ट्रॉन्ग टीम से मैच होगा जिसमें आपको 204 रन बनते हुए नजर आए। बाकी अगर दो मैचेस देखोगे तो लो स्कोरिंग मैच ही रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है वो अभी आपको मैं पिच रिपोर्ट भी रीड करके बताऊंगा। बाकी लास्ट मैचेस आपने देख लिए, अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट बैट कर रही है तो बड़ा हुआ स्कोर देखने को मिलेगा, अगर श्रीलंका फर्स्ट बैट कर रही है तो थोड़ा सा स्कोर हमें कम ही देखने को मिलेगा। बाकी पेसर्स ने लास्ट थ्री मैचेस में बारह विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने चौदह विकेट निकाले हैं, तो थोड़ा सा स्पिनर्स पर गौर कर लेना आज के मैच में। और अगर आपने देखा हो तो जो न्यूजीलैंड स्पिनर्स के आगे फंसती हुई नजर आई है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें श्रीलंका भी स्पिनर्स को उतना बेहतर नहीं खेलती है, कंपैरेटिवली न्यूजीलैंड से बेहतर खेलती है, लेकिन उतना बेहतर ये भी नहीं खेलती है। बाकी पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें, बैटर्स फ्रेंडली रहने वाली है और सपोर्टिंग स्पिनर्स, स्पिनर्स को सपोर्ट रहेगा। बाकी एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 135 के आसपास रहेगा। अगर श्रीलंका फर्स्ट बैट कर रही है तो इतना ही रहेगा भाई, 120 से 140 जा सकता है। न्यूजीलैंड फर्स्ट बैट कर रही है तो 160 के ऊपर आपको स्कोर देखने को मिलेगा। तो मैच के अंदर क्या करना है उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं हेड टू हेड। दस मैचेस खेले गए और दस के दस मैचेस न्यूजीलैंड ने जीते हैं। और यही हेड टू हेड आपने ओडीआई में भी देखा था, ओडीआई में भी देखा था, एक भी मैच श्रीलंका नहीं जीती थी, लेकिन ओडीआई सीरीज श्रीलंका जीत गई है। पहली बार, पहला मैच पहली बार जीता, पहली बार कोई मैच जीता, दूसरे बार दूसरा मैच हार गई थी, तीसरा मैच फिर से जीत गई थी। तो श्रीलंका को भी वीक मत समझना यार, गलती हम यहीं पे कर देते हैं कि श्रीलंका को वीक समझ लेते हैं और न्यूजीलैंड से ज़्यादा प्लेयर्स ट्राई कर लेते हैं। श्रीलंका को वीक बिल्कुल मत समझना, श्रीलंका की होम ग्राउंड है तो थोड़ा सा श्रीलंका अच्छा करते हुए नजर आएगी। बाकी हेड टू हेड आप देख सकते हैं, लास्ट मैच इसी साल खेला गया था उन्नीस फरवरी को, एक सौ बासठ बनाए थे न्यूजीलैंड ने, श्रीलंका साठ ही रन बना पाई थी। बाकी देख सकते हो सूजी बेट्स ने अच्छा किया था, Amelia Kerr ने अच्छा किया था और आप रीड कर सकते हैं, Attapattu ने थोड़ा ठीक किया था। उसके पहले लास्ट ईयर वाले मैच के बारे में बात करें, न्यूजीलैंड 147, श्रीलंका 102। तो दोनों मैचेस में न्यूजीलैंड ने फर्स्ट बैट की है, 160 के आसपास स्कोर बनाया है और इस मैच में थोड़ा सा लो है, लेकिन दोनों मैचेस जीते हैं श्रीलंका ने, मैचेस नहीं जीते हैं, सॉरी न्यूजीलैंड ने दोनों मैचेस जीते हैं। तो न्यूजीलैंड थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर है, न्यूजीलैंड के ज़्यादा प्लेयर्स आपको ट्राई करना है, लेकिन वही मैं आपको बता रहा हूँ कि श्रीलंका के भी जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनको भी मिस मत कर देना। न्यूजीलैंड स्ट्रॉन्ग है, श्रीलंका उतनी वीक नहीं है, आपने वनडे मैचेस में देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, पॉसिबल इलेवन के बारे में बात करें तो श्रीलंका की पॉसिबल इलेवन कुछ इस तरीके की रहने वाली है। जो ओडीआई टीम है वही टीम लगभग यहाँ पे भी खेलते हुए नजर आएगी। मुझे नहीं लग रहा कि कोई चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि आप ओडीआई सीरीज जीत के आ रहे हैं तो लगभग सारे प्लेयर्स ने बढ़िया किया है, सारे प्लेयर्स ने अच्छा किया है, तो आप फिर थोड़ा सा यहाँ पे भी प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप, लेकिन यहाँ पे दोस्तों एक बात देखने वाली है कि ओडीआई मैचेस अगर आपने देखे होंगे तो Attapattu के अलावा ज़्यादा किसी ने रन नहीं बनाया। पहले मैच में गुनारत्ने ने फिफ्टी मार दी थी, उसके अलावा लास्ट मैच में आप देखोगे नीलाक्षी डिसिल्वा, तो एक मैच में ये चलिए, एक मैच में ये चलिए और दो मैचेस में Attapattu चलिए। बाकी किसी प्लेयर पे आप उतना ज़्यादा ट्रस्ट मत करना, इन्हीं प्लेयर्स को आप अपनी टीम में ट्राई करना। बाकी चलिए थोड़ा सा हम प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला नाम हर्षिता मडावी, प्लेयर अच्छी, सीरीज खराब, सीरीज खराब है, लेकिन लास्ट मैच में भाई तीन रन बनाए तब भी हमें विन करा दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हो चौबीस का एवरेज है, ठीक एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अगर टी ट्वेंटी एस के अंदर देखोगे तो टी ट्वेंटी में अच्छा फॉर्म है, टी ट्वेंटी में फॉर्म अच्छा है और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यार आज आप कुछ करेंगे, आज आप बिल्कुल कुछ करेंगी। लोग बुरी तरीके से इग्नोर कर रहे हैं, लास्ट ओडीआई में भी किया था, कुछ नहीं किया, लेकिन फिर भी हम विन कर गए थे क्योंकि तीन रन दे दिए थे, तीन रन बना दिए थे और गुनारत्ने ने तो एक ही रन, जीरो रन बनाया था, तो इन्होंने नेगेटिव में दिलाए थे, उनके कुछ पॉइंट्स थे, उसी पॉइंट से हम विन कर गए। तो मडावी को आज के मैच में आपको स्मॉल लीग में रखना चाहिए, खासकर अगर फर्स्ट बैट आ रही है तो, तो फिर आप बिल्कुल रख लो। सेकंड बैटिंग में थोड़ा सा प्रेशर में आती है, हो सकता है आउट हो जाए। गुनारत्ने की बात करें, बारह का एवरेज है, उतना ज़्यादा बेहतर टी ट्वेंटी I में नहीं किया है। बाकी फर्स्ट मैच में आपने देखा फिफ्टी मार दी थी, फर्स्ट ओडीआई की मैं बात कर रहा हूँ। आज के मैच में मैं थोड़ा सा नहीं जाना हूँ, मैं नहीं जा रहा हूँ, मैं थोड़ा एक्सपी अगर श्रीलंका से मुझे बैट्समैन ट्राई करने ही है तो मैं थोड़ा एक्सपीरियंस, थोड़ा बेहतर एवरेज वाला बैट्समैन ट्राई करूँगा। मडावी बढ़िया चॉइस है। Attapattu की बात करें, एक सौ तेरह मैचेस, चौंतीस विकेट, बाईस का एवरेज, बाईस का एवरेज है, अच्छा एवरेज है। और यहाँ पे दोस्तों शायद ओपनिंग ना करें आज के मैच में, ओपनिंग ना करें जहाँ तक अभी तक पॉसिबल इलेवन आई है। लास्ट मैच भी आपने देखा होगा एक दो मैचेस में ओपनिंग नहीं की है। बाकी रिसेंट फॉर्म देखोगे थर्टी टू है, थर्टी थ्री है, अड़तीस रन है। बॉलिंग उतना ज़्यादा नहीं करती हैं, लेकिन बॉलिंग जब करती हैं तो विकेट ले जाती हैं। तो आज के मैच में थोड़ा सा डाउट है बॉलिंग करेंगी कि नहीं करेंगी। बाकी आप देख सकते हो प्लेयर अच्छी है, वाइस कैप्टन अगर आपको रखना है तो रख लो, लेकिन आज मैं थोड़ा सा चाह रहा हूँ कि मैं न्यूजीलैंड से वाइस कैप्टन रखूँ। क्यों रखूँ? कैप्टन तो न्यूजीलैंड से Amelia Kerr को हम बिल्कुल रखेंगे, वाइस कैप्टन भी न्यूजीलैंड से मैं चाह रहा हूँ। क्यों? आप तीन मैचेस की ओडीआई सीरीज पहली बार आ रहे हो, पहली बार श्रीलंका से हारे हो, तो आप टी ट्वेंटी एस में कम बैक करने को देखोगे, और कम बैक करने को देखोगे तो ज़्यादा प्लेयर्स की आपके साइड से परफॉर्मेंस आने के चांसेस ज़्यादा हैं। नीलाक्षी डिसिल्वा बढ़िया प्लेयर, सड़सठ मैचेस, एक्सपीरियंस ज़्यादा, लेकिन बैटिंग उतनी ज़्यादा तगड़ी की नहीं है। सत्रह का एवरेज है और सत्रह का एवरेज मतलब खतरा वाला एवरेज है, सत्रह मतलब खतरा वाला एवरेज है। तो यहाँ से दोस्तों मैं आपको एक बत, एक बात बताता हूँ, ये जो तीन बैट्समैन है ना, इतना खुल के कोई नहीं बोलेगा। ये तीन बैट्समैन अगर हम देखें तो तीनों डाउटफुल है, तीनों डाउटफुल है। किसी भी आप एक को रख लोगे यार एकदम तुक्का है, क्योंकि आप देखोगे एवरेज किसी का भी ज़्यादा खास नहीं है। मडावी अच्छी प्लेयर है, मडावी लेकिन चल नहीं रही है, तो मैं तो मडावी के साथ जाऊंगा। बाकी मडावी, गुनारत्ने, डिसिल्वा, इन तीनों में से किसी एक का चलना फिक्स है। आज के मैच में कोई एक चल जाएगा। तो आप किसके साथ जा रहे हैं वो आप देख सकते हैं, नंबर्स मैंने बता दिए। मैं थोड़ा सा हर्षिता मडावी पर ट्रस्ट करूंगा, इनके साथ जाऊंगा। बाकी नीलाक्षी डिसिल्वा भी एक अच्छी चॉइस है। अगर हम बात करें संजीवनी के बारे में, कुछ नहीं किया है और ज़्यादा कुछ नहीं किया है। बेंजुएट थोड़ी बेहतर चॉइस है तो उन्हीं के साथ हम जाएंगे। कविशा दिलहारी ओडीआई में अगर आपने देखा होगा काफ़ी बढ़िया किया है, दस का एवरेज है और बॉलिंग में भी कुछ विकेट्स ले जा सकती हैं। तो बैटिंग ऑलराउंडर सेक्शन से आप बिल्कुल रख सकते हो। और दूसरी बात है कि यार ऑलराउंडर सेक्शन में राणा सिंह को हटा दिया है, राणा सिंह को हटा दिया है तो चौथा ऑलराउंडर आप दिलहारी को ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो, आप आसानी से ले सकते हो। लेना हो तो आप ले लो, बाकी मैं फर्स्ट बैट में लूंगा, फर्स्ट बॉल में फिर मैं नहीं लूंगा। राणा सिंह की बात करें, बढ़िया प्लेयर, चौंसठ मैचेस अट्ठावन विकेट, बैटिंग से तो कुछ नहीं किया पिछले कुछ टाइम में, लेकिन बॉलिंग अगर आप देखेंगे तो बढ़िया बॉलिंग है। इनको मैं फर्स्ट बॉल में रखूंगा, फर्स्ट बॉल नहीं आती तो मैं क्लियर कट बता देता हूँ, इनको नहीं रखूंगा, नहीं रखूंगा क्योंकि बैटिंग उतनी बेहतर कर नहीं रही है रिसेंटली। और साथ ही साथ अगर हम देखें बॉलिंग में फर्स्ट इनिंग में थोड़े से ज़्यादा विकेट्स गिर सकते हैं न्यूजीलैंड के, सेकंड इनिंग में न्यूजीलैंड आसानी से चेस कर जाएगी, उतने विकेट्स नहीं मिलेंगे। कुमारी की बात करें, इकसठ मैचेस इकतालीस विकेट, बढ़िया प्लेयर खेलती है, फर्स्ट बॉल में रखना है, फर्स्ट बॉल में रखना है, फर्स्ट बॉल में रखना है। न्यूज़ अगर आप श्रीलंका के बॉलर्स को रखना चाह रहे हो ना तो कोशिश करना कि फर्स्ट बॉल में आप रखो, फर्स्ट बॉल में रखो, सेकंड इनिंग्स में न्यूजीलैंड के उतने विकेट्स नहीं गिरेंगे। राणा वीरा डेफिनेटली फर्स्ट बॉल में भी होंगी, सेकंड बॉल में भी होंगी, बढ़िया प्लेयर है। और साथ में अगर आप ग्रैंड लीग में एक आध टीम में वाइस कैप्टन रखना चाह रहे हो तो आप रख सकते हो। कमेंडी की बात करें, ग्रैंड लीग में एक आध टीम में रख लेना, फर्स्ट बॉल में ज़्यादा ओवर्स मिलते नहीं है और एक्सपीरियंस भी थोड़ा सा कम है। प्रबोधनी की बात करें, एक्सपीरियंस तो बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है और ओडीआई में अच्छा भी किया है। ओडीआई में मैं अगर बात करूँ तीन मैचेस में से दो मैचेस में तो इन्होंने दो दो तीन तीन विकेट्स निकाले हैं। तो आज के मैच में कुछ विकेट्स हो सकते हैं, फर्स्ट इनिंग में डेथ बॉलिंग करेंगे, आप अपनी टीम में रख सकते हैं। चलिए, बाकी किसी प्लेयर को नहीं मिल रहा है मौका, अगर मौका मिलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब हम दोस्तों बात करते हैं न्यूजीलैंड की पॉसिबल इलेवन के बारे में। आप रीड कर सकते हो, कोई भी चेंजेस फिलहाल देखने को नहीं मिल रहे हैं। मुझे एक यहाँ पे प्लेयर की उम्मीद है, कैस्पेरेक को मौका मिल सकता है, कैस्पेरेक को आज के मैच में मौका मिलना चाहिए, कमाल की बॉलर हैं और आपको ओडीआई में मौका नहीं मिला, ओडीआई में मौका नहीं मिल पाया, लेकिन यहाँ पे मुझे उम्मीद है कि पूरे चार ओवर्स डाल के देंगी और अगर मौका मिलता है तो हमारी डिफरेंट पिक हो सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम सीधा प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। बेंजुएट बढ़िया प्लेयर, उन्नीस का एवरेज, तेरह का एवरेज ओवरऑल है और रिसेंट फॉर्म ठीक है, रिसेंट फॉर्म ठीक है, लेकिन एक्सपीरियंस उतना ज़्यादा नहीं है तो बहुत ज़्यादा उम्मीद करना मत, लेकिन बैटिंग तो आ ही जाएगी और संजीवनी हमारे पास सेकंड चॉइस है, तो संजीवनी से बेहतर चॉइस बेंजुएट, बेंजन जो भी आप इनको प्रोनाउंस करो भाई, बहुत ही खतरनाक नाम है, बेर्नार्डिन में बोल देता हूँ, बेर्नार्डिन हमारी टीम में रहेंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें सूजी बैट्स के बारे में, बढ़िया प्लेयर, चौदह का एवरेज है, ओवरऑल देखो उनतीस का एवरेज, एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा, पचपन विकेट्स भी निकाले। अब बॉलिंग तो करती नहीं है लेकिन बैटिंग बहुत ही तगड़ी कर सकती हैं और आप अगर देखोगे लास्ट के दो मैचेस में टी ट्वेंटी आई में बॉलिंग भी की है। तो आज के मैच में, लास्ट मैच अगर आपने देखा ओडीआई जो थर्ड था, डिफरेंट कैप्टन बताया था, डिफरेंट कैप्टन बताया था और चार से पाँच टीम में किया था, सिक्सटी थ्री पर नॉट आउट खेल रही थी भाई मैच ही, और सिक्सटी थ्री पर नॉट आउट खेल रही थी, आपने देखा बारिश के कारण वो मैच वहीं पर रुक गया, फिर इनकी टीम की बॉलिंग आ गई। तो लास्ट मैच में कैप्टन बताया था, आज के मैच में फिर से अगर चेसिंग आ रही तो वाइस कैप्टन आप अपनी टीम की रख सकते हो, ऊपर से चेस करके दे देंगे। Amelia Kerr बेहतरीन प्लेयर और टूर्नामेंट भी अच्छा जा रहा है, बढ़िया किया है, चौदह पूरे चार ओवर्स मिलेंगे, साथ ही साथ बैटिंग भी आई जाएगी, तो कैप्टन की बेस्ट चॉइस यही रहने वाली है, आप अपनी टीम के कैप्टन रख सकते हो। Attapattu की बॉलिंग कंफर्म नहीं है, लेकिन Amelia Kerr की बॉलिंग भी कंफर्म है, बैटिंग भी कंफर्म है, तो ये ज़्यादा बेहतर चॉइस है कैप्टन के लिए। Sophie Devine की बात करें, एक सौ उन्नीस मैचेस, एक सौ दस विकेट, बहुत ज़्यादा विकेट्स निकाले हैं, बैटिंग से भी अच्छा किया है। तो वाइस कैप्टन अगर आप Sophie Devine के साथ जाना चाह रहे हैं तो इनकी फर्स्ट बैट में जाना, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग में बैटिंग आ जाएगी, चेसिंग में पता नहीं भाई कितनी बैटिंग मिलेगी, ऊपर हो सकता है ऊपर वाले प्लेयर से ही चेस कर जाए, तो फर्स्ट बैट में कर लेना वाइस कैप्टन, सेकंड बैट में मत करना।
मैडी ग्रीन के बारे में बात करें, अठहत्तर मैचेस 800 रन और बढ़िया प्लेयर है, अच्छी प्लेयर है यार, और लेकिन मौका थोड़ा सा कम रहता है। फर्स्ट बैट में तो मौका मिल जाएगा, सेकंड बैट में थोड़ा सा मुश्किल है, तो फर्स्ट बैट में हमारी टीम में रहेंगी। बाकी दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर के बारे में बात करें, जॉर्जिया प्लेमर, एक्सपीरियंस नहीं है ज़्यादा, बैटिंग ऑर्डर नीचे नहीं कर रहे हैं ट्राई। हैलीडे की बात करें, एक्सपीरियंस कम और बैटिंग ऑर्डर नीचे, तो इनको भी ट्राई नहीं कर रहे हैं। टहू के बारे में बात करें, बहुत ही कमाल की प्लेयर है और अगर आपने देखा हो तो मैचेस में विकेट्स भी निकालें, ओडीआई में भी विकेट्स निकालें, टी ट्वेंटी में भी अच्छा करती हैं, डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगी। और फर्स्ट बॉल आती है तो आप डिफरेंट वाइस कैप्टन या कैप्टन करना चाह रहे हो तो कर सकते हो। बाकी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में मेरी कैप्टन रहेंगी। ईडन कार्सन की बात करें, अच्छी प्लेयर है, स्पिनर्स के सामने श्रीलंका भी उतना बेहतर नहीं करती है, कंपैरेटिवली थोड़ा ठीक खेलेगी लेकिन उतना बेहतर श्रीलंका भी नहीं करती है, तो कार्सन के भी कुछ विकेट्स आज के मैच में रहेंगे। फ्रान जोनास के बारे में बात करें, पंद्रह मैचेस सात विकेट, एक्सपीरियंस कम, फर्स्ट बॉल में रखना है, सेकंड बॉल में नहीं रखना है। हाना रोवे बढ़िया प्लेयर, बढ़िया एक्सपीरियंस, पैंतीस मैचेस में अठारह विकेट, अठारह विकेट क्यों है, कई बार ओवर्स कट हो जाते हैं, कई बार ओवर्स कट हो जाते हैं और प्लस पॉइंट क्या है, बैटिंग करके देंगी, लेकिन न्यूजीलैंड के उतने विकेट्स अभी तक तो गिरे नहीं है सीरीज के अंदर कि इनकी बैटिंग आ पाए। तो आज के मैच में फर्स्ट बॉल अगर आती है तो आप अपनी टीम से बिल्कुल मिस मत करना और आई थिंक सेकंड बॉलिंग में भी रख ही सकते हो क्योंकि प्लेयर बहुत बढ़िया है और कुछ ना कुछ विकेट्स आपको निकाल के देंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी कैस्पेरेक के बारे में मैंने आपको जस्ट अभी बताया, छिहत्तर मैचेस, छियालीस मैचेस, पिछहत्तर विकेट, बहुत ज़्यादा विकेट्स, बहुत ज़्यादा विकेट्स है। और अगर रिसेंट फॉर्म भी देखोगे, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट। और अगर आपने लास्ट मैच ऑब्जर्व किया होगा, प्रैक्टिस मैच एक खेला जा चुका है, एक विकेट निकाला था, ज़्यादा विकेट्स नहीं मिले थे। आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ दो से तीन विकेट हो सकते हैं, दो से तीन विकेट हो सकते हैं, सिर्फ प्लेइंग इलेवन में रहना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अब हम कॉमन जीएल कैप्टन के बारे में बात कर लेते हैं। कॉमन जीएल कैप्टन से मेरा मतलब है जिसको मोस्टली लोग ट्राई कर रहे हैं, जो ओडीआई सीरीज में भी अच्छा करके आ रहा है, जिसके पास बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका है। तो पहला नाम आ रहा है Amelia Kerr, कुछ टीम्स में आपको रखना है और वन कैप्टन फॉर्मूला तो नहीं लगा रहा हूँ मैं, वन कैप्टन फॉर्मूला से थोड़ा सा बचता हूँ क्योंकि अगर वो प्लेयर फेल हो गया तो आपकी ट्वेंटी की ट्वेंटी टीम्स विनिंग जोन से भी बाहर हो जाएंगी, इसलिए वन कैप्टन फॉर्मूला में नहीं लगा रहा हूँ। पांच कैप्टन को मैं आज के मैच में ट्राई करूंगा, Sophie Devine और Attapattu, ये तीनों आज के मैच में कैप्टन की बढ़िया चॉइस है। और कॉमन जीएल कैप्टन अगर आप समझ रहे हो तो मोस्टली लोग इन्हीं के साथ आएंगे, कुछ टीम्स में इनको रखना है। डिफरेंट जीएल कैप्टन कुछ अगर डिफरेंट हो जाता है मैच में तो सूजी बेट्स को आपको रखना है कुछ टीम्स के अंदर और टहू को रखना है। ये दोनों भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, इनको भी आपको कुछ टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं। और इस सेक्शन में जो भी मैं बताता हूँ उसमें से भाई तीन में से दो प्लेयर मोस्टली आपको चल के देते हैं या एक प्लेयर तो डेफिनेटली चल ही जाता है कंडीशन के अकॉर्डिंग। हाना रोवे फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट, कार्सन फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट, सुगंधिका कुमारी फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट। जिसकी भी फर्स्ट बॉलिंग आ रही है <clears throat> उसको आप अपनी टीम में रख सकते हो। न्यूजीलैंड की आ रही है तो दोनों को रख लेना, और अगर आ, सामने वाली टीम की आती है श्रीलंका की तो फिर आप सुगंधिका कुमारी को अपनी टीम में रख सकते हो। ये दोस्तों मैंने आपको सारे प्लेयर्स के बारे में बता दिया, डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन भी हमने देख लिए। अब हम सीधा चलते हैं और डिफरेंट सेक्शन के बारे में बात करते हैं, जिसमें मैं आपको पूरी ट्वेंटी जी एल टीम्स बताऊंगा कि कैसे टीम्स बनानी है, कैसे प्लेयर्स को हमें ट्राई करना है। अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट बॉल कर रही है तो क्या हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन के कॉम्बिनेशन होंगे, और अगर फर्स्ट बैट कर रही है तो हमारे क्या कैप्टन वाइस कैप्टन के कॉम्बिनेशन होंगे। तो वीडियो को यहाँ से बिल्कुल भी स्किप मत करना और कंडीशन के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, कंडीशन के अकॉर्डिंग सारे कॉम्बिनेशन। अगर आप ऐसे टीम बनाते हो तो डेफिनेटली यार काफ़ी बढ़िया विन कर जाओगे। तो अगर ये वाला पार्ट पसंद आए तो आप लास्ट में जाके वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर अभी तक वीडियो अगर आपको यूजफुल लग रहा है तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं ट्वेंटी जी एल कॉम्बिनेशंस के बारे में। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बेसिक्स बता देता हूँ। अगर आप ऑलरेडी वीडियो देखते हैं तो मैं लगभग सारे वुमेन मैचेस में ये कवर कर रहा हूँ लास्ट के कुछ मैचेस से। कैप्टन हमें Amelia Kerr को कॉमन रखना है, Amelia Kerr को कॉमन रखा आपने। न्यूजीलैंड अगर फर्स्ट बैट कर रही है तो फिर Amelia Kerr के साथ सूजी बेट्स को कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना, Amelia Kerr के कर के साथ, और यहाँ पे Sophie Devine को वाइस कैप्टन कर देना। क्यों? क्योंकि हो सकता है, हो सकता है ना, ज़्यादातर चांसेस है कि इन तीनों में से कोई ना कोई तो कोई दो प्लेयर तो डेफिनेटली बहुत अच्छा कर जाएंगे, फिफ्टी फिफ्टी रन बना सकते हैं। तो अमेलिया के साथ Suzie Bates vice captain, Amelia के साथ Sophie Devine वाइस कैप्टन, ठीक है। नेक्स्ट देखें, Sophie Devine के साथ first bat Suzie Bates vice captain, यहाँ पे ये नाम रिपीट हो गया, यहाँ पे Amelia Kerr कर लेना, Amelia Kerr वाइस कैप्टन, ठीक है। ये तीनों बैटिंग फर्स्ट आ रही ना, तो तीनों में से कोई दो प्लेयर तो बहुत बढ़िया करेंगे, इसलिए मैंने इनको किया है। सूजी बेट्स के साथ Amelia Kerr vice captain, Suzie Bates के साथ Sophie Devine vice captain. I hope आप समझ गए होंगे। लेकिन अगर न्यूजीलैंड की बॉल फर्स्ट आ जाती है तो हम क्या कर सकते हैं, न्यूजीलैंड के बैटिंग फर्स्ट में ये कॉम्बिनेशन आपको रखना है। और भी कैप्टन मैं आपको बताऊंगा, पांच कैप्टन मैंने आपसे बोला था, ठीक है। न्यूजीलैंड की अगर बॉलिंग फर्स्ट आ रही है तो Amelia Kerr के साथ फिर आप रख लेना टहू को वाइस कैप्टन, क्योंकि Amelia Kerr के कुछ विकेट्स, टहू के कुछ विकेट्स, ठीक है। और बाकी अगर आप देखें Attapattu को फिर मैंने किया है वाइस कैप्टन एक टीम के अंदर। हो सकता है अगर Attapattu की टीम की फर्स्ट बैटिंग आ रही है तो Attapattu फिर से लीड करने को देखें और बड़ी पारी खेल जाए। नेक्स्ट टीम अगर आप देखेंगे, नेक्स्ट कॉम्बिनेशन अगर आप देखेंगे, Sophie Devine के साथ Attapattu, Sophie Devine के साथ टहू, ठीक है, आप समझ गए होंगे। बाकी नेक्स्ट अगर हम देखें, सूजी बेट्स के साथ Attapattu, सूजी बेट्स के साथ ली टहू। तो मैंने आपको रीजंस भी बता दिए और कॉम्बिनेशंस भी मैंने बता दिए। बाकी दो कैप्टन और बचे हैं, दो कैप्टन के बारे में और मैं आपको बता देता हूँ। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेना है तो साइड हट जाता हूँ, लो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी नेक्स्ट अगर हम दोस्तों बात करें और क्या कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, Attapattu को कैप्टन फिक्स किया है और न्यूजीलैंड की बैट फर्स्ट आ रही तो अमेलिया को वाइस कैप्टन, Sophie Devine को वाइस कैप्टन। हो सकता है Attapattu कुछ ओवर्स डाले और कुछ ओवर्स अगर डालती हैं तो फिर अगर आप देखेंगे कि कुछ विकेट्स भी ले जा सकती हैं। बाकी चेजिंग में बैटिंग बहुत बढ़िया करती हैं, चेजिंग में दोनों मैचेस में आप देखोगे तो चेजिंग में बहुत बढ़िया किया दोनों मैचेस के अंदर। चेजिंग आती है तो भाई कैप्टन इनको हम कर रहे हैं। चेजिंग मतलब न्यूजीलैंड की फर्स्ट बैट, इनकी टीम की सेकंड बैट। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन देखोगे ली टहू को कैप्टन इनको मैंने किया है Sophie Devine को वाइस कैप्टन, सूजी बेट्स को वाइस कैप्टन। ये कॉम्बिनेशन भी काम कर सकता है। फर्स्ट बैट में इन दोनों में से कोई रन बना जाएगा, सेकंड बॉलिंग में इनमें ये ज़्यादा विकेट्स भी ले जा सकती है, जैसे लास्ट मैचेस में आपने देखा। बाकी कॉम्बिनेशन अगर हम देखें, Attapattu के साथ सूजी बेट्स को वाइस कैप्टन फर्स्ट बॉल में, फर्स्ट न्यूजीलैंड की फर्स्ट बॉलिंग में। क्यों? क्योंकि Attapattu यहाँ से मान लो कुछ अच्छे रन कर गई तो ऊपर से चांसेस है कि सूजी बैट्स भी चेज करते हुए नजर आए या सूजी बैट्स बढ़िया चेजिंग कर जाए। नेक्स्ट देखोगे टहू को वाइस कैप्टन किया है। नेक्स्ट अगर कॉम्बिनेशन आप देखें ली टहू के साथ Amelia Kerr को इस टीम में वाइस कैप्टन किया है। क्यों किया है? क्योंकि फर्स्ट बॉलिंग आ रही है, अमेलिया और टहू के कुछ विकेट्स हो सकते हैं। टहू के साथ Attapattu को वाइस कैप्टन क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं टहू की फर्स्ट बॉलिंग में कुछ विकेट्स, Attapattu की फर्स्ट बैटिंग में कुछ रन्स। ठीक है, तो कॉम्बिनेशन आप समझ रहे होंगे। अगर कुछ डाउट हो रहा है या कुछ मैंने गलत बोल दिया तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी डिफरेंट अगर कॉम्बिनेशन ट्राई करने, एकदम ही डिफरेंट कुछ मैच होता है तो मैडी ग्रीन को एक टीम में कैप्टन रख लेना, फर्स्ट बैट आती है तो ही रखना, फर्स्ट बैट आती है तो ही रखना, फर्स्ट बैटिंग में बैटिंग मिल जाएगी। और इनके साथ Amelia Kerr को मैंने वाइस कैप्टन किया है। नेक्स्ट अगर कॉम्बिनेशन देखोगे एकदम डिफरेंट कॉम्बिनेशन, तो रानावीरा के साथ Attapattu को वाइस कैप्टन किया। रानावीरा फर्स्ट बॉलिंग में विकेट, Attapattu सेकंड इनिंग में चेज। ये फर्स्ट बॉलिंग है। और ये बात करें तो न्यूजीलैंड फर्स्ट बैटिंग, ये श्रीलंका फर्स्ट बॉलिंग। नेक्स्ट देखोगे राणा सिंघे के साथ रानावीरा को वाइस कैप्टन, इनकी भी न्यूजीलैंड सॉरी श्रीलंका की फर्स्ट बॉलिंग। श्रीलंका की फर्स्ट बॉलिंग में श्रीलंका के बॉलर्स चल जाएंगे और हो सकता है दो दो तीन तीन विकेट्स ले जाएं। यहाँ पॉसिबिलिटी है फर्स्ट इनिंग में न्यूजीलैंड के भी विकेट्स गिरेंगे। क्यों गिरेंगे भाई? 20 ओवर्स का ही मैच है, 20 ओवर्स का मैच है तो एटलीस्ट जो भी प्लेयर्स हैं लास्ट के ओवर्स में तो मारने को जाएंगे ही, और लास्ट के ओवर्स में मारने को जाएंगे तो पॉसिबिलिटी है कि विकेट गिर जाए। ठीक है, चलिए अब हम दोस्तों बात करते हैं। और 20 ओवर्स का मैच है, इसका मतलब मैच कंप्लीट हो सकता है, मैच कंप्लीट हो सकता है। 50 ओवर मैच में आपने देखा कि एक एक आधी मैच, एक ही मैच कंप्लीट हुआ है जो सेकंड मैच था जिसमें न्यूजीलैंड ने 320 बना दिए थे। बाकी मैचेस कंप्लीट ही नहीं हुए, बाकी मैचेस कंप्लीट नहीं हुए। 20 ओवर का मैच हुआ है, कभी 30 ओवर का मैच हुआ है। तो आज के मैच में 20 ओवर मैच है, पूरी चांसेस है कि कंप्लीट हो जाए। तो ये दोस्तों हमने प्लेयर्स के बारे में बात कर ली, कॉम्बिनेशन भी मैंने आपको बता दिए। अगर आपको पसंद आया ना तो आप लाइक कर सकते हैं, मेहनत अगर आपको पसंद आ रही है, और वीडियो पर अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके भी जा सकते हो। बाकी अब हम देख लेते हैं अपनी टीम्स। चलिए दोस्तों टीम्स के हम कॉम्बिनेशन देखेंगे, dream11 की स्मॉल लीग की टीम भी देखेंगे, साथ ही साथ ग्रैंड लीग के क्या कॉम्बिनेशन हो सकते हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। उसके पहले अगर आप फाइनल टीम चाहते हैं और टेलीग्राम पे अभी तक नहीं आए तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। पार्ट बनने के लिए कोई भी पैसा नहीं देना भाई, फ्री में आपको ज्वाइन करना है। और ज्वाइन कैसे करना है मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था, फिर से रिपीट कर देता हूँ। आपको जो कमेंट सेक्शन है उसमें फर्स्ट लिंक दिखेगी CricBrain Telegram नाम से, उस पर सीधा टैप करोगे तो आप पहुंच जाओगे टेलीग्राम पे, जहां पे आपको फाइनल टीम मिलेगी। सेम टीम अगर नहीं लगाना तो भाई बिल्कुल मैं तो चाहता हूं कि यार आप अपना दिमाग भी लगाएं वीडियो देख के, क्योंकि आपको सब कुछ पता है। तो अगर आपको सेम भी नहीं लगानी तो सेम देख सकते हो, सेम टीम देख लेना। बाकी अगर आपको कोई चेंजेस लग रहे हैं तो आप चेंजेस के साथ भी जा सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल इंपॉर्टेंट है। बाकी ये देख सकते हो यार टीएनपीएल में तो लगातार आग लग रही है, और टीएनपीएल में रीजन भी मैं आपको बता देता हूँ। आर यादव को कैप्टन किया था, पोया मोजी को लास्ट मैच में वाइस कैप्टन किया था, लोगों के राजू वाइस कैप्टन थे जिन्होंने काफ़ी अच्छा किया है। बस यही रीज़न था कि भाई हम विन कर गए और लगातार अच्छी विनिंग्स हो रही है, सिर्फ लास्ट मैच में नहीं है। बाकी आप देख सकते हो कॉम्बिनेशन भी मैं यहाँ पे भी आपको शेयर कर देता हूँ, तो आप टेलीग्राम पे आ जाना, फाइनल टीम आपको पूरे 11 प्लेयर्स के साथ टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। बाकी अब हम दोस्तों टीम के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने एक स्मॉल लीग की टीम बनाई है और अगर बाकी आप टीम्स देखेंगे तो बाकी कुछ मैंने ग्रैंड लीग की टीम्स बनाई हैं। कॉम्बिनेशंस के बारे में बात कर लेते हैं।
क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है अगर न्यूजीलैंड फर्स्ट बॉल करती है और न्यूजीलैंड फर्स्ट बैट करती है तो। चलिए सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में बर्नार्डिन मेरी टीम में रहेंगी, यही मेरी टीम है भाई, मैं संजीवनी को ट्राई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बेहतर बैट्समैन वो भी नहीं है, इनकी भी बैटिंग उतनी खास अभी तक तो नहीं हुई है, लेकिन आज के मैच में हो सकता है चल जाए क्योंकि बैटिंग तो आना फिक्स है। बाकी बैटिंग सेक्शन से बात करें, सूजी बैट्स मेरी टीम है, मडावी मेरी टीम है और एम ग्रीन मेरी टीम है, तीनों मेरी टीम में रहेंगी। मडावी का सिलेक्शन परसेंटेज कम है, लोग डिसिल्वा के साथ जा रहे हैं क्योंकि डिसिल्वा ने लास्ट मैच में अच्छा कर दिया, 47 या शायद 50 रन ही बना दिए ओडीआई मैच में, लेकिन मैं मडावी को थोड़ा सा बैक करूंगा आज के मैच में, मडावी के साथ जाऊंगा। बाकी अगर फर्स्ट बैटिंग न्यूजीलैंड की नहीं आ रही है तो फिर ग्रीन को अगर आपको ड्रॉप करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन टी ट्वेंटी आई है ना, टी ट्वेंटी मैच है तो मैं समझ रहा हूँ कि सेकंड इनिंग में भी ग्रीन की बैटिंग आने के चांसेस हैं। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, Attapattu मेरी टीम में, Amelia Kerr मेरी टीम में, Sophie Devine मेरी टीम टीम, टीम, टीम में है, तीनों मेरी टीम में है। और दिलहारी को अगर आपको रखना है तो दिलहारी को रख सकते हो, दिलहारी को मैं फर्स्ट बैट में सिर्फ रखूंगा, सेकंड बैट अगर श्रीलंका की आती है तो दिलहारी को ड्रॉप कर दूंगा। फिलहाल दिलहारी मेरी टीम में नहीं है, मैं राणा सिंघा के साथ जा रहा हूँ, राणा वीरा मेरी टीम में है, टहू मेरी टीम में और हना रोवी भी मेरी टीम में रहने वाली है। लोग कार्सन के साथ भी जाएंगे, मैंने आपको बता दिया फर्स्ट इनिंग के बॉलर्स थोड़े से ज़्यादा रख लेना। अगर यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग आ जाती है न्यूजीलैंड की, अगर फर्स्ट बॉलिंग न्यूजीलैंड की आ रही है तो फिर मैं एक एक्स्ट्रा बैट्समैन को ड्रॉप करके मैं फिर चला जाऊंगा कार्सन के साथ, फिर मैं न्यूजीलैंड के एक्स्ट्रा बॉलर ले लूँगा। बाकी फिलहाल जो टीम है वो बाकी ऐप्स के अकॉर्डिंग बनाई है, बाकी ऐप्स में आपको तीन बैट्समैन तो लेने ही पड़ेंगे, इसलिए उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे टीम आपको बता दी है। और dream11 में अगर खेलना है तो समर विक्रमा को ड्रॉप करके एक्स्ट्रा बॉलर आप ले लो न्यूजीलैंड का। तो इस तरीके की कुछ स्मॉल लीग की टीम है। कैप्टन मेरी टीम की Amelia Kerr है, वाइस कैप्टन Attapattu को फिलहाल मैंने करके रखा है। बाकी वाइस कैप्टन की और क्या चॉइस है, Sophie Devine भी वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है और सूजी बैट्स भी वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें फर्स्ट बैटिंग आ रही है न्यूजीलैंड की तो Sophie Devine को करूंगा, फर्स्ट बैटिंग आ रही है अगर श्रीलंका की तो फिर Attapattu के साथ मैं वाइस कैप्टन जाऊंगा। चलिए टीम आप देख सकते हैं स्मॉल लीग की ये टीम है। बाकी ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। न्यूजीलैंड अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है तो हमें क्या करना है, तो भाई फर्स्ट बॉलिंग के अकॉर्डिंग मैंने पांच टीम बनाई है और फर्स्ट बैटिंग के अकॉर्डिंग भी पांच टीम बनाई है। तो फर्स्ट बॉलिंग कर रही है मतलब Amelia Kerr, सूजी और Sophie Devine के कुछ कुछ ओवर्स हैं और कुछ विकेट्स ये निकाल के ले जाएंगी, बाकी फिर बैटिंग भी इनकी आ जाएगी। तीन बॉलर्स मैंने फिर न्यूजीलैंड के ले लिए। नेक्स्ट टीम देखोगे Amelia Kerr के साथ सूजी बैट्स को vice captain, first bowling New Zealand, ऊपर से सूजी बैट्स चेज। एक्सप्लेन मैंने कर दिया, सीधा टीम आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट टीम आप देखोगे Attapattu के साथ Amelia Kerr को वाइस कैप्टन। नेक्स्ट टीम अगर मैं आपको बताऊं Attapattu के साथ डिवाइन को वाइस कैप्टन और उसके अलावा नेक्स्ट टीम देखोगे टहू के साथ डिवाइन को वाइस कैप्टन। ये सारी टीम्स फर्स्ट बॉलिंग न्यूजीलैंड थी। अब फर्स्ट बैटिंग न्यूजीलैंड अगर हम देखें तो डिवाइन के साथ Attapattu वाइस कैप्टन और फिर श्रीलंका के थोड़े से बॉलर्स डिवाइन के साथ Tahuhu vice captain. Next team अगर आप देखोगे तो सूजी बैट्स के साथ डिवाइन वाइस कैप्टन और इसके बाद वाली टीम अगर मैं आपको बताऊं तो डिवाइन के साथ सूजी बैट्स वाइस कैप्टन। ये कॉम्बिनेशंस दोस्तों मैंने बनाए हैं और स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो पॉज करके। बाकी ये कॉम्बिनेशंस वही हैं जो मैंने आपको यहाँ पे बताए थे। तो कुछ मैंने न्यूजीलैंड की फर्स्ट बैटिंग के अकॉर्डिंग कैप्टन्स रख लिए और कुछ मैंने फर्स्ट बॉलिंग के अकॉर्डिंग रखे। तो ऐसे आपको ट्वेंटी टीम्स बनानी है और आज के मैच में जीएल के बहुत ज़्यादा चांसेस है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि फर्स्ट मैच है और कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर। मैं चाह रहा हूँ भाई कैस्परेक आज का मैच खेल जाए। अगर कैस्परेक आज का मैच खेल जाएगी ना तो ग्रैंड लीग में भी अच्छी पॉसिबिलिटी हो जाएगी ग्रैंड लीग अच्छी रैंक लगाने की, और साथ ही साथ स्मॉल लीग में भी बहुत बढ़िया रैंक होगी क्योंकि कैस्परेक को लोग इग्नोर करेंगे जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, और मुझे लग रहा है आज के मैच में वो खेलते हुए नजर आएगी। तो ये कुछ हमारी टीम्स हैं। बाकी कुछ भी अगर आपको समझ नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और अगर कुछ पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.